नमस्ते, आज हमारे ये एक विशेश कारकम कर रहे हैं हम रेलवेस पे, रेलवेस लिए क्योंकि जब हम लोग बड़े हो रहे थे तो रेल को हमने जैसे भारतवर शेख है, उसी तरह से रेल भी भारत का एक अभिन हिस्सा था, रेल के आगल वगल जो एक दुकाने हैं, रेल मे सफर करना अपने में ही एक बड़ा इवेंट होता था, बहुत उसकी जब अगर रेलवे जाना है, सफर करना है, तो अपने में एक बड़ा बारी एंग्जाइटी रहती थी, लगता था वे रेलवे में जाना है, फिर रेलवे को ये भी देखा कि रेलवे के किनारे एक अलग भारत है जो हर्दम रोशन रहता है ये माना जाता था किसी भी शहर में कि रात में अगर कुछ चाहिए खाने पीने के कोई दिक्कत कही को तो रेल लेवे स्टेशन चले जो वहाँ सब खुला रहता है वहाँ देखा है रेल के किराए इतने हैं बतलब बहुत मेंगे किराए हो गए है अब सबको A.C. में ही चलने की बात हो रही है जनरल डिबेकब हो रहे है और इन सारे चीजों के पीछे एक चीज़ ये भी हो रही है कि रेल को अब हम कुछ अज़र अलक सी भी नज़र से देखा जा रहा है ये ये भी बहुर आ है कि देल को हाल के धिनों में रेल की सुरक्षा के उपर ये फैक्ट है कि बगूत कम काम हुआ है जो एक आमादमी की नज़र ये से हम कह रहे हैं और उसको कवर करने के लिए जो रेलुए का जसको कहते हैं कि अन्देखी करने के लिए सुरक्षा को वो एक नया निया एंगलम लेके बार-बार आते हैं कि ये तो सेबाटाज की थी ये देश के ऊपर कुछ बाहरी शक्तियां हैं और कुछ कभी वो नकसलवादी बोलते हैं कभी बाहरी सा मामला आया रेलवे के ही तीन जो रेलवे के ट्रैक मैंन थे उनों नहीं फिश प्लेट लेट खोल के रख दी थी और उनों उनको ये था कि हमें दो चीजे कही गई कि एक तो उनको इनाम मिलेगा और दूसरा उनका ही कहना था कि जब वो पकड़े गए कि हम नाइट चाली खतम हो रही थी भ wondल मो जो जो डेश खतम हो रहे थे नाइट शिफ्ट न dich Get अगले दिन आपको एक आफ बिलता है तो वह साब हम चांते थे क्으 आफ इवानी बनी रहा है यह सब भी कारण थे अलग अलग कारण थे तो ये तो उनकी एक्डिस्टेटिवा स्मास्या हो स आप वंदे भारत के एक तरह के जिनों ने रचाहिता टी एटीन के नाम से ट्रेन बनाई आईसीएफ मद्रास्थ में आपको वंदे भारत जगा जगा है। और दूसरे मेरे साथ वीक्राइप साहभ हैं मेरे मेरे जिसको कहता है मेरे गاؤں के इस तरह से कि हम सब लोग गुर्ठपुर के हैं राए कुछ रियल को कैसे चुनाए जाता है यह इंजिनिरिंग वाले हैं साइट के हैं सुधान्शू इंजिनिरिंग के हैं लेकिं सुधान्शू इंजिन भी बनाए डियरम रहे तो रेल को चलाए भी और यह सारे काम किया है सुधान्शू सुधान्शू पहले मैं आप से जराए समझाना हूं जी एक नया सेबाटोज एंगल एक और दूसरा थोड़ा की यह रेल आम आदमी का चलने का वहाँ नहीं रहे गई है रेल बहुत महंगी होती जा रही है और तीसरा जो सुरक्षा की बात है बार बार हर इतना इतना कॉमर हो गया आप रेल दुरखटनाएं और उसमें बार बार यह आ रहा है सुरक्षा की चूख है तो यह क्या यह कवर अप है सुआचो पहले तो मैं आपकी जो रेलवे लाइफ लाइन है और कावन आदमी के लिए रेलवे कितनी इंपॉर्टमेंट है आपने दो बताई इसमें कोई दो राय नहीं है अपारत में और सब को एसी में अगर आप चलवाना चाहते हैं तो एसी का किराय तो सब कोई नहीं दे सकता न अगर ऐसा है कोई बुराई नहीं इसमें लेकिन आप किराय मत बढ़ाईए अभी इसी किराय में ले जाईए जब उसके पास पैसा होगा तो एसी का किराय देगा अगर जब आप विक्रसित हो जाएंगे ये मैं हमेशा कहता हूँ और कमफर्ट से ज्यादा पहले उस पे आते हैं इधर बड़ी खबर आ रही है कि रेलवे ट्रैक के उपर अब्स्रक्शन प्लेस किये जा रहे हैं और डिरेल करने की कोशिश हो रही है और इसमें अब कुछ केस के बाद मीडिया में रोज आ रहे हैं केस एन आईये तक को इंवाल कर लिए है रेलवे ने तो है कि आप ट्रेन डिरेल करिए तो ये अगें ये ऐसी चीज़े जिस पर हम और आप क्या बोलें अगर इंटेलिजेंस के पास ऐसी ख़बर है तो ये बहुत सीरियस बात है जून से बहुत से केंड मुड़ गया चार मैने हो गए अभी तक आपने इसमें क्या पता लगाया य जो कि इंटेलिजेंस इतनी इतने दिनों में कोई ठोस्त आपने ये नहीं बताया ये कोई साधश थी तो मैं तो ये कहूंगा कि ये अगर ऐसा है तो बहुत सीरियस है क्योंकि रेलवे कहां तक पेट्रोल करेगी ये पॉसिबल नहीं है पेट्रोल करना राय साब भी बाद म है तो आपको इंटेलिजेंस के थूँ ये जो भी ऐसी कोशिश कर रहा है उसके उपाट पकड़के उसको नियूट्रलाइज करना होगा अब एक चीज और उठती है कि ये सवाल उठेगा कि भाई अगर प्रोफेशनल कोई ये डिरेल्मेंट कराना चाह रहा है तो वो इस तरह के बचकाने मीन्स से इस्तेमाल करेगा ये जितने मीन्स है मैं चिकाने क्यों है मैं बताऊंगा आको तो हो सकता है ये परपस हो इनका जो भी एजेंसी हैं जो ये काम करना चाह रही है कि पैनिक पहलाए जाए ट्रेन ना डिरेल की जाए और उसमें वो सक्सीड भी कर रहे है देखिए प करके बताना चाहिए कि वास्तिवत्पा क्या है ये एक पहलो हुआ अब आएं दूसरी तरफ मैंने कहा बचकाना मतलब आपने साइकल रख दी पत्थर रख दिया मील का पत्थर वो जो होता है रेलवे का वो रख दिया मोटर साइकल रख दी आप आपने यूट्यूबर्स क केसे हैं जिनको आप सेवोटाज बोल रहे हैं कहीं पे कोई प्रोटेस्ट हुआ किसी ने शीशे तोड़े कहीं पे एक स्टेशन मास्टर का मर्डर कर दिया कहीं आरपीए स्टाफ को ट्रेन से नीचे धक्का दे दिया वो अलग केस चल रहा है कहीं पे निहंग सरदारों ने लेवल क्रोसिंग पर किसी को पीटा या आहथ किया तो ये सब चीजें आप सेवोटाज में क्यों डाल रहे हैं अगर आपको फोकस पता करना है तो रेली जो सेवोटाज हो सकता है उसकी बात करिये इस से ये दिखाता है कि कुछ भी आप केसे इकटा करके कहना चाह रहे हैं तब से ही एक डिसकोर्स जब भी एकसिडेंट होता है तो पहली ख़बर आती है कि चाहे कि सोशल मीडिया से आए या जैसे भी कि भाई ये कुछ सेवोटाज सा लग रहा है यहां तक कहा था बाला सोर में कि वो एक बिल्डिंग दिखाई या दे रही है वो मस्जिद है और पाजूबे की नमाज के बाद बात हुई कि ये किया जाए और चूकी साथ स्टाफ रेलवे के जो अल्टिमेटली इन्वाल्ड निकले अपनी केरलेसनेस या मैनिफलेशन के लिए उनमें एक या दो मुसल्मान भी थे तो इस तरह की ख़बर पहलाने लगे आप अभी इस आफिसर थे उन्होंने का ऐसा नहीं हुआ तो ये टेंडेंसी क्या है ये टेंडेंसी इसका मतलब आप सुरक्षा की बात की मैं कहुँगा संरक्षा यानि सेफटी से आप नजर हटा के सुरक्षा की तरफ डखेलना चाहते हैं और आप एक तरह से आप अपना करें कि भाई ये क्या हो रहा है क्यों हो रहा है कोई साजदिश है या नहीं है लेकिन रेलवे का काम है अपनी सेफटी पर द्यान देना आप उस उसकी बात भी कर रहे हैं तमाम मेजर्स हैं कवच है अर्टिविशियल इंटेलिजिएंस का यूज है ट्रैक के अफग्रेडे अगर है तो अब पता करिए जल्दी बहुत दिन हो गए और अगर नहीं है तम भी बहुत डेंजरस चीज है इसका मतलब आप एक डाइवर्जिनरी ट्रैक टैक्टिक्स लगा रहे हैं और रेलवे को एक ये ये दिखाने के लिए कि ये सब रेलवे का दोश नहीं है ये तो कोई असामाजिक तत्व है या टेरेडिस्ट है वो ये कांग कर रहे हैं तो मैं इसका हूँगा कि ये दोनों ही चीज़ें सीरियस है और दोनों को उसके साब से देखना चाहिए ये एक मिनट ओलूँगा आप देखिए आपने भी केस जो गुजरात का बताया इवन मुझे ये खाबर आई तो मुझे सीरिस लगा कि भाई अभी तक तो ये बचकानी हरकत थी लेकिन ये तो इन्होंने फिश प्लेट ही निकाल के लगा दिये ये तो कुछ मामला गरबर लग रहा है जब वो फोटो आई मुझे भी ये लगा एक कानपूर का केस था सिलिंडर के साथ आपने का कुछ पेट्रल मिल गया पेट्रल बांग टाइप का तो मुझे लगा कि वही इसमें ये कहना कि ये साधश नहीं है डिरेल करने कोशिश नहीं है तो ठीक नहीं होगा अब देखिए फिश प्लेट वाले केस में क्या निकला जब आप इतना पैनिक पहलाएंगे तो उन्हों ने स्टाफ में सोचा चलो हम भी इसमें हाथ दो लें बहती घंगा में आवार्ड ले लें तो ये सब देखिए ये सब आपका किया हुआ है आप इतना पैनिक पहला रहेंगे ये सब चीज़े आ रही है ये बहुत ही चीज है अपनी सेफटी पे ध्यान दीजिए आ आप यहां डाइवर्ट मत करिये चीज़ों को जी जी मैं राय साब आपके पास आने से पहले दर्शकों के एक चीज़ और बता दू अश्वनी वैश्णों जी का मतलब ना कोई रेलवे का एकस उनके पास कोई इस तरह कानभव है ना वो कोई जीत के आए हैं कि लोग निर्वाले वेक्टी वह शुट्र कॉर्पर्ट सेक्टर से आए हैं और अभी उनको रेलवेज हैं मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्वेशन और ब्रॉड कास्टिंग हैं एड्र मिनिस्टर ऑफ एलेक्ट्रोनिक और इंफॉर्मिशन टेक्नोलिजी तीन उनको बहुत भारी रहा हूँ कि Minister of Railways के पास इतना काम होता है कि वो एक नहीं उसके साथ दो उसके स्टेट मिनिस्टर होते हैं और उनों लोग के पास फिर भी काम खतम नहीं होने वाला है मैंने देखा है George Friendis साब मंत्री रहे हैं या कोई भी रहे हैं इन लोगों के पास फुरस्त नहीं होती है तीन तीन वे भाग अगर आप दे रहे हैं तो इसका मतलब रेलवे के एहमियत को आप कहीं न कहीं माना है कि इसकी बहुत ऐसा है ठीक है चलता है तीन मंत्राले में के भी समय तक यांत्रिक में काम किया डेप्टी चीफ इंजिनर होके आप रेटायर हुए नियार से आपको कभी ऐसा एक भी इंसिटन्ट याद है कि जब रेलवे वाले ने अपने ही घर में सैबर्टाज करने के कोशिश की हो यह क्यों हुआ है यह एक इंपोर्टन्ट है और दू आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि रेलवे वाले कभी यह नहीं चाहते हैं कि वो अपने घर के अंदर कोई सेबर्टाज का काम करें लेकिन रेलवे में एक्सिदेंट्स के मामले में दो चीजा बड़ी महत्वपून है यह तो बड़ा सीवियर परिश्मेंट है उसमे कभी भी एक्सिदेंट होता है तो उसमें जो जांच में रिपोर्टें आती हैं उसमें अधिकतर लोग रिमूब हो जाते हैं और इनको परिश्मेंट भी मिलता है उनको बहुत सीविर परिश्मेंट मिलता है तो प्राया एक्सिदेंट के बाद लोग यही प्रियास करते हैं कि इस जिम्मेदारी को किसी दूसरे के सर पे डाल दिया जाए, ताकि सबसे आसान तरीका है कि साहब इसमें सेबोटेज हुआ, तोड़ फूर हुई और रेलवे वालों का कोई हाथ नहीं है, इसलिए ये सेबोटेज का जो प्लान्ड जो तरीका है वो लोग अपनाते हैं, टीपार्त्मेंटल में जब जाँस में जब यह बाते आती हैं कि वहीश वजय से हुआ, चाहे हुमन फेलोर हुआ, चाहे टेक्निकल फेलोर हुआ, तो डीपार्तमेंट के ऊपर बड़ा एक्शन होता है, तो सेफ।ी के मामले में रेलवे बहुत पहले से बहुत कांसास है, और संरक्षा के मामले में रेलवे कभी कोई धील नहीं देती है और इसके उपाय भी बड़े फुल प्रूफ हैं, इसके उपाय तने फुल प्रूफ हैं कि छोटी मोटी गलतियों से बड़ी दुरघटनाय नहीं हो पाती हैं, आपको मैं बताऊं कि रेलवे के ट्रैक में अगर स्लीपर के लगातार 4-5-6 स्लीपरों में भी अगर पेंडरोल क्लिप्स न रहें तो भी ट्रैक पर दुरघटनाय नहीं हो पाती हैं, इसलिए कि स्लीपर इतना मदबूत है और उसके उपर 60 kg की रेल है, तो दो चार स्लीपरों में पेंडरोल क्लिप्स नहीं रहने पर भी व तो वहाँ पेट्रोलिंग बढ़ा दी जानी चाहिए, दिन की पेट्रोलिंग के लिए पेडोलवाई स्वेंग अपने करी 40 km में सक्षन में प्रते दिन एक तरफ जाता है, हर दूसरे तिसरे दिन वह अपने 40 km का सक्षन कूरा कर लेता है, और प्रते दिन नाइट को भी बर की महिं की दिवटी लगती है, वो टार्च लें करके और रात को जाता है, ऐसी परिस्तिती में पेट्रोलिंग का तो आइडिया बहुत पुराना है और बहुत परफेक्ट है, आज कल स्टाप की कमी के वज़े से पीडलवाई भी वो पेट्रोलिंग में हिला हवाली करते हैं नहीं प्रवाईड कर पाते हैं, दूसरा ये कि स्टाप की कमी के वज़े से ये जो और जो काम उनके जो डिपार्टमेंटल है वो नहीं हो पा रहे हैं, वो संविदा पर लोगों को लगा रहे हैं, संविदा वाले की कोई जिम्यदारी नहीं है ट्रेक्ट सेफ्टी की, वो स है उस विशे का डीटेल जांच हो और उस जांच के वज़से जो जांच में जो निश्कर्स आते हैं उनका धैन हो और उनको भविश्व में नहों इसके उपाय किये जाए तो आज तो किसी ने किसी दिन तो यह बाते आने हैं इसलिए इतना बड़ा मेंटेनेंस का डिबाटमेंट बनाया गया मेकेनकल का वरकसाप बने बड़े-बड़े ट्रेक डिपो बने पीडोलवाई को उसके जीमेदारियां दे गए रातकोवाफिसर्स का नाइट इस्पेक्शन होता ह है और फुर्ट प्लेटिम होती है तो यह सब चीज़े बनाएं गए लेकिन इसको इमांदारी से आपरेट किया जाना चाहिए यह काम जो है थोड़ा सा इसमें अब धिलाई आ गई है रेलवे में मैं आपको बताओं कि एक बार में डिप्टी चिप इंजिनियर था तो बद अबर जो इंजिनियर थे ब्रीज के उनसे वो काम नहीं हुआ तो लोगों ने हम ही को लगा दिया तो हमने का अच्छा ठीक है मैं जाके इंस्पेक्शन किया तो इंस्पेक्शन ने पता चले कि साब जो गर्डर बनके आये हैं वही सही नहीं है उनके होल सलग अलग है को स्क्रेप करना पड़ेगा और फाइनली इसमें बड़ा हंगामा हुआ अडियसो ने इंस्पेक्टिया और रेले बोर्ड ने इंस्पेक्शन हुआ तो उन्हों ने हमसे साइट पर कुछा कि पुराने वाले गर्डर से बना देने में क्या है हमने का सब बात यह है कि 10-20-20 पर चल तो जाएगा 10-15 सार लेकिन जिस दिन कोई बड़ा हादसा होगा आपकी बदनामी होगी हमारी बदनामी होगी बेहतार है 20 करोन का नुक्सान है आप इसको स्क्रेप कर दीजे निया गर्डर मंगाईए और ठीक रहेगा फिर वो बात मान गया सारे गर्डर स्क्रेप ह का मामला सप्रेप हिसो Almost in श यह सेफ्टी का मामले में पैसे का महत्त नहीं होना चाहिए तो इस तरह से अच्छा इस ही सेफ्टी को ले कि नितीज कुमार साहब जब रेल मंत्री थे तो उन्होंने सारे फुलों को बनाने के लिए एक अलग से SRSF फंड बनाया था सायद उसमें हमारे DRM साहब मडी साहब बडी जी उसमें कहे DRM या जीम रहे होगे SRSF का fund create a special railway safety fund तो उस fundों से जो पुराने पुल थे वो सारे पुलों का रिमोडलिंग हुआ नए पुल बनाए गए तो संरक्षा तो बहुत ही महत्वपूंड चीज है और इसका किसी भी तरह से चाहे मांसिक रूप से या फीजिकल रूप से इसका इग्नोरेंस तो बड़ा बड़े खराब परिणाम देगा इसलिए संरक्षा के मामले में रेलोग को चाहिए कि फूल प्रूफ एक्टिविटी करें इसमें लोगों को लगावे सिर्फ टेबल में एसी कमरे में टेबल पर बैट करके बात करने से संरक्षा का काम नहीं होगा संरक्षा के लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी नीचे सिले के उपर यह हमारा कहना है सर्च मामले मैं फिर चे एक बार आओंगा आप आप बने रहे हैं सुबाश चौधरी साथ आप सुबाश चौधरी साब रिटायर हो गए हैं आर्पिएफ में बहुत लबे समय तक काम किये सुबाश चौधरी साब एक चीज़ ये भी है कि जो कहा जा रहा ना कि इंस्पेक्शन बढ़ा दीजिए उस पर निगरानी रखिए गष्ट जारी रखिए आर्पिएफ का जो मेरे पास जो ख़बर है उसके अमसार आर्पिएफ की संख्या घटी है पहले से लेकिन काम भी बढ़ गया है तो आप ये संभव है कि आप उसका इंस्पेक्शन गष्ट ये ज्यादा करने लगे यहां करने लगें तो कहीं और इग्नोर होगा तो बूल रूप से जो बात राय साब ने उठाई है कि ये सारा कुछ वेकेंसी की बात है आपको और लोगों को रखना है गुद्र घटना है बहुत कॉमन हो गई है और कोई जिम्मेदारी नहीं लेता है सुवाच वाद्री साब आप इसको कैसे देखा है संदर में ये कहना है जैसा कि राय साब ने बताया मैं और जीम सर को तुम्हें सुन नहीं पाया लेकिन इन्हों सही का कि ट्रैक की जिम्मेदारी जो है पी डव आई या इंजिनिंग विभाग की है और 24 आवर उसकी ट्रैक की निग्रानी करता है ट्रैक कहां चूटा है फू से चाहिए और संविदा से आ रहे हैं तो उनकी जिम्मेदारी तो है नहीं तो इस वजह से मुझे ये कहना है कि इंजिनिंग विभाग अपने आपको खुद ट्रैक की पेट्रोलिंग होगी तो इस तरह की घटनाओं पे हम लोग निजात पा सकते हैं ये सही है कि हर हैं तो जहां तक आपने सवाल उठाए कि ये तो है कि मैन्पावर की कमी है इसको नकारा नहीं जा सकता है अगर संख्याबल पूरा प्रयार्थ हो तो उस तरीके से उसका सही इस्तिमाल किया जाए और लगे हाथ में ये भी कहना जाऊंगा कि ये जो दुरगटनाय हो रही है इस लाइक आफ इंटिलिजेंस फिल्योर अगर इन सब चीजों को हम देखें तो वो चाहें इंजिनिंग साइट से हो या किसी और की साइट से हो कहीं से हमारी इंटिलिजेंस फिरोग होती है उसमें आर्पिए भी जिम्मेदार है पुलिस भी जिम्मेदार है और जी आर्पी भी जिम्मेदार है जी आर्पी जो वेक होम के साथ होम जो हमारा सिगनल होत उसके अंदर हो काम करती है और जो आउटर सिग्नल टू आउटर सिग्नल में लोकल पुलिस काम करती है तो आर्पी अपका काम उसके साथ समन्नुए अस्थापित करना जब हम समन्नुए अस्थापित करते हैं अजब इंटलिजेंस का आदान-प्रदान होता है तीनों से जी आ करने का coordination between the two forces three forces हो जाते हैं जी आती आती है और civil police को अस्तापित करना होगा और साथ साथ civil जो इंजिनिंग से भी हमारा अस्तापित करना बहुत जरूरी हो जाता है मुझे स्वाजी एक छोटा सा प्रशन पहले मैं इसलिए पूछ ले रहा हूं कि यह जो समन्वे था क्या पहले बेहतर था अब कराब हो गया या कम हो गया क्योंकि एक्सिदेंट क्यों बढ़ गया है रेल चलती थी इतने एक्सिद के साथ हमन्नों मिटिंग करते थे जाते थे मिलते थे और अपनी चीज़ों को प्रस्ट करते थे तो उससे यह कोडिनेशन बना रहता था जिससे कि उसमें दुरगटना इन सारी चीज़ें पे नहीं हो पाती तो तो हर्जेग होता था तोटे मोट यह घटना इस्टोन पेल् करते थे लेकिन अभी कुछी यह जो देखने में जो बिगत एक महीने से दिखाई पड़ रहा है सनाई पड़ रहा है कि यह कहने के लाइक आफ और आप अच्छे ठीक है ठीक है मैरे साथ हर्विजन सिंग सेद्धू साब जुडगाए है हर्विजन सिंग साब सीनियर और द ही थे हम लोग कई मैने दो चार एक दो मैने पहले जब एक एक एकसिडेंट हुआ था हम लोग बात भी किये थे सुदानचु जी का कहना यह मानना है सिद्धू साब कि रेलवे में जो कुछ रनिंग स्ताफ है जैसे वो कहते हैं लोको पाइलेट गार्ड गेट मैन की मैन ट् लिकाद दिन नहीं आते हैं तो कोई फरक नहीं पड़ता है रेलवे अपने आप लेकिन अगर लोको पाइलट के में दिक्कत होती है तो वो जीरो टॉलरेंस है लोको पाइलेट को यह साथ पापा पी डेलु आई के साथ आप नहीं कर सकते हैं और हमारे हैं से में कुछ वेक पाइशी ताकतों के हाथ हैं कोई कहा रहा नक्सल नेक्सलाइट का वह है आप इसको कैसे देखना है सिदु साथ अनन जी मैं आफी चाहूंगा आपके बीच में लेट हो गया अब फस गया था ट्रेफिक में आपने जो जिस इस्षू पर बारता रखी है बहुत गंबीर विशे है और इसका एक ले मैं भी समझता है कि अगर बारती है रेलवे में में आप भरती नहीं करेंगे एसेंशल केटेगरी की जो बहुत जरूरी है सेटी केटेगरी को तो एक लाख सतर जार तो वकेंसी खाली पड़ी है तीन लाख टोटल खाली पड़ी हुई है तो इन्होंने समझा था कि जतनी सेविंग कर लें और रेलवे तो डंडे से चलाई जा सकती है टैरर क्रेट करो और रेलवे दोड़ेगी वो मुझे मालूम नहीं है कल से कोई पैराशूप से आके रेलवे को समझेने लग जाए तो यह तो बहुत बेपूफी है अगर किसी की सोच है तो रेलवे के अंदर चली-चली साल नौकरी करने के बाद भी रेलवे को नहीं समझ सकते हैं कि रेलवे कितनी डीप है प्रंतु यह बाहर से आकर अगर कोई डंडा चला कर समझे कि हम डरा कर टेरर क्रेट करके रेलवे को दोड़ा लेंगे वो उनकी बहुत बड़ी भूल है और जिसका नतीज़ा ह चलेगी गाड़ी है पहले भी तो जब देश में आतंक बाद चाया हुआ था तब भी गैंगमें जो है रात को डस करता था लाइन के ओपर अगर बिसल बजाना भी पंजाब के अंदर तो गुना था जैसे बिसल बजाते थे टर्रियर्स गोली मारता था तो उसकत तो कोई ग प्रीर्डिगरीकी खाली रखेंगे तो कौन अल्लंग यहां के तो रेल विद्लेवो को चलाएगा नहीं, वो तो मैनपावर ही चलाएगी उसको उसको ऐसको ड्राइवर डिय लोको मोटीव को चलाएगा गयनमैनी ट्रेक को मेंटेन करेका संटी स्टाफ лучше को मेंटेन करेगा तो अपरेटिंग स्टाफ हो अगर आप दिली से अमरसर वाला शेक्षन देखें तो एसम जो है वो आठ घंटे नौकरी है उसकी जिसकी मैं समझता हूँ पैनल पे 6 घंटे नौकरी होनी चाहिए वो पानी चाय भी नहीं पी सकता है उसके उपर इतना जवर्दस लोड है कि वो आप इन्वाइट कर रहे हैं खुद एक्सिडन को जो है तो लेहाज मेरे हिसाफ से पहले कभी रात में ट्रैक मेंटेनेंस के लिए ब्लॉक दिया करते थे अभी तो ऑपरेटिंग स्टाफ चाहता है मेरी गारी नहीं रुकनी चाहिए उसका वील जो है दोड़ना ही चाहिए तो उसके कैब में वो 52 डिगरी के करीब टेंपरेजर हो जाता है और वो इतने बड़े तंदूर के अंदर बैठ कर 500 कुलिमेटर तक यलो और ग्रीन करता हुआ दोड़ता है अमरे सर्दा जाता हुआ उसने सिरफ लोकों नहीं चलाना है उसने सिगनल को एक्चेंज करना है तो आप अगर ड्राइवर की नौकरी को लोग बाग मजाक समझे बैठे हैं तो इतने टेंशन में अगर काम करेगा और फिर कहेंगे कोई एक्सिटन नहीं होना चाहिए कभसे सुन रहे हैं कि भी हम एक्सिटन फ्री जून बनाएंगे उसके लिए कहां से फंड अलाउट करे प्राइवर करेंटी चोरी करके कोई ले जाएगा तो फिर तो रेलवे चोरी करके ले जाएगा और आप प्राइवडाइजेशन पर आपने धंदा बना रखाया कि हमने बिल्कुल चीप लोएस रेट पर काम कराना है तो अशन्चल सर्वेस्वीश भारतिया रिलवे इस तर देश की जमता को ट्रेवल कराना गारी में बैठा ही रहे वो और उसकी सारी सुकसवदाओं का ख्याल रखना है तो आपको जो उसकी सब्सक्राइब ख्याल रखता है उसको सेफ ली एक स्टेक्शन से दूसरे सिक्शन पर पहुंचाता है उसकी क्या जरूरत है ग्राउड ल वर्ड में कहीं पर नहीं है जो हमारे इंडियन रेलवे में गैंगमेन जो शहीद हो रहा है उस तरब तो कोई ध्यान दे नहीं रहा है तो लहाजा जो चीजे रियालिटी है ग्राउन लेवल पर उसको कुछ सुनना ही नहीं चाहेगा एक्सिडेंट हो जाएगा तो यह दिखा इनकी गलती हैं वो सुननी रहे क्योंकि वह बहुत पावर में है जो कह देंगे उसको मनना पड़ेगा ऑफिसर हमारे टेर्राइज कर रखे हैं करमचारी सारे टेर्राइज किये हुए हैं जो बोले उसको अपना सच्बन कर दो या ट्रांसर कर दो तो इस तरीके से ज्यादा देर तक मुल्डगा सबसे जो बड़ा इसको लापरवाई से नहीं चलाए जा सकता है पारलेमेंट पे बाहर इदर उदर ब्यान देने से नहीं चलेगा इसकी क्राउन रेलिटी पे जाना पड़ेगा इनको मेरे एसाफ से तो मेरा कज़र्वा तो यह है मैं सिंतु साब एक चीज़ और आपसे पूछ लो और क्योंकि आप यूनियन के हैं आपको इसको जवाब देने में कोई दिक्कत नहीं बाकि यह सब लोग रेलवे के लोग हैं शायद इनको थोड़ा उतना एक्सपोजर नहीं हो मैं यह कह रहा हूं मैं इसलिए पूछ रहा हूं राहूल गांधी एक दिन लोको पाइलट के शेड बे चले गए दिल्ली में और उसके बाद यह बात निकल के आई कि वह रही बात निकल के आई कि लोको पाइलट को बेसिक सुवधा जो अपना नित कर्व है वाश्रूम तक नहीं है डीजल रहा गया कि ने ने यह तो दिल्ली के लोग नहीं थे यह तो जो लोको पाइलट थे यह किसी कहां के सौथ के किसी उसके थे वह अरे बाई दिल्ली के हो चाहिए बंबाई के हो चाहिए वह कहीं के हो यह मुद्दा ठीक है कि नहीं है यह जरा आप समझने की बात ते और उचित था सिद्धु साथ लोगों को यह दिखाएं कि यू आर दी पर सकते ना समझ सकते इंडियन डिल्वे को लेहाजा जो दो अगर उनकी विकनसी भरने में आप समझेंगे कि सेविंग हो रही है पर मंस उनकी सेलरी को बजाकर यह तो बहुत बड़ा मजाक है यह सेबोटेज इसरी के से हो रहा है तो लेहाजा राहूल गांधी क्योंकि वह एक बड़े लीडर है देश के तो इसलिए अट्रक्ट कर दिया मीडिया ने उनकी तरफ प्रंतु इसमें सचाई है कि उनको कोई जो ठीक नहीं है अगर उनको समझना है तो कई महीने टाइम निक इसका रेलवे का ज्यान नहीं आएगा वह ठीक है अपनी दिखाने के लिए जुब कह रहे हैं कि मैं पार्लेमेंट में बोलने से पहले ग्राउंड पे जाता हूं उसकी रियालेटी को समझता हूं वह ठीक है वह एक दिल्ली में मीटिंग दी लोको रेनिंग स्टाफ एस्ट प्रंदोन के अजंडे अठफाके तो देखे ना जी अगर प्रूट्मेंट तो आप प्रूट्मेंट पर बैन नीव क्रियेशन पर हमारे यहां पर जर्णर्ण मेंजर केनाट क्रेट ए सिंगल पोसर ऑप्वी स्टेशन मास्टर सेशन मास्टर बग जाएगा विधाउड यार में रिमाक्स आएगा अगर तीन पर्संट सुरंडर करेंगे तो उनको रेलवे वीक में अवार्ड दिया जाएगा कि वन आफ दी बेस्ट ऑफिसर जो हमारे ओडरों को वे कर रहे हैं तो इस तरीके से इंडिया रेलवे तो नहीं चलेगा नहीं चलेगा इंडिया इसको क सब्सक्राइब करता हूँ तो यह अलड़ी हर फील्ड पर हम बता रहे हैं प्रंतु पूरी कॉर्मेंट आफ इंडिया के अंदर 40 परसंट अंग्रोल स्टाफ है मुव्मेंट सेक्टर में तो कि इन्होंने का सोथ रखा है कि इसको डिस्बैंड करना है और इसको हम प्राइब कर दिया है तो लहाजा प्राइब करने से समझ रहा है कि शायर सेविंग हो जाई और रेलवे चलेगी यह बिल्कुल पॉसिबल नहीं है इनके लिए अप्रोप्रेट फंड देना पड़ेगा वेकेंसी इनको अपडेट करनी पड़ेगी ट्रेनिंग के लिए इनक नहीं कोई टेखनीक आई है तो उसका भी उसको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए रेलवे इंप्लोई कहीं पर कोई कोता ही नहीं कर रहा है आप किसी ड्राइबर को कह दें कि उसने वह फ्लाने टेर्रिस्ट से मिल गया और उसने गाड़ी गेर दी उसने सबसे पहले मरने वाला लो जी जी से दूसरा मैं सब्सक्राइब आपसे यह जो एक जनरल नरेटिव और एक बनाया जाता है मैं भी पॉब्लिक सेक्टर में काम किया हूँ आपने भी सरकारी यह सब हम लोग सरकारी की प्राइटाइजेशन आ जाए विल इंशोर क्वालिटी विल इंशोर सेफटी विल इंशोर एवरी इंशोर पैसा उसमें कम लगता है और वो लोग बड़ा अच्छे दंग से काम करते हैं कॉम्पोटेंट जाता है जबकि मेरा अपना मत यह है कि सारे आप किसी भी पॉब्लिक सेक्टर को आंद बंद करके उठा लीजे उसके लोगों का प्रोड़क्टिटी ज़्यादा होता है ज़्यादा कॉम्पोटेंट हैं ज़्यादा टाइम देते हैं और अगर देखिए तो दिया लोली पेड ऐस कंपेर टू प्राइवट मैं इस पर एक आपका क्योंकि यह जो अधी दौड शुरू हो गई सब प्राइवटाइस कर दो रेल्वे में स्टेश 2.65 लाक क्रोर रेल्वे को इस साल मिला है यह हो गया कैपेक्स लेकिन उससे ज़्यादा इंपोर्टन है कि आपकी फाइनेशल हेल्थ कैसी है तो इनका अर्निंग बढ़ नहीं रही है खर्चा चुकी इंफलेशन है तो खर्चा तो बढ़ेगा तो यह इन चुकी अर्निंग नहीं बढ़ा पा रहे हैं स्पेशली फ्रेट में तो यह चाहते हैं कि खर्चा कम से कम किया जाए किसी भी तरह से तो प्राइविटाइजेशन का एक रीजन तो यह है लेकिन मैं उसी बाग पर आता हूँ आपने भी कहा है भाई पहली सबसे पहले है जो इमीडियेट इंप आएगा और एक लॉंग टर्म इंपक्ट ट्रैक्मेन की वेकिंसी या और जगर मिकैनिकल स्टाफ इनसे भी आएगा तो वो तो आप एफोर्ड करनी सकते यह बड़ा शॉट विजन है अगर आप सोच रहे हैं कि आप बाई नॉट पोस्टिंग पीपल यूल बी अबल टो से इसकी हैं मैं यह जरूर कहता हूँ कि जैसे आपने हाई-end trains बनाई या कुछ specific manufacturing area अगर आप प्राइविटाइज करना चाहें आप कर सकते हैं उसमें आप चुकि आप better service देंगे उससे अच्छा पैसा कमाईए लेकिन उसको use करिए to improve the services for common man तो core activity प्राइविटाइज करने का कोई सवाल नहीं है और अगर जो प्राइविटाइज करते हैं उसका use उस पैसे का कहा कर रहे हैं यह important है तो मैं मतलब यह जो across the board प्राइविटाइजेशन का इनका अगर plan है अभी यह बोलते हैं हर बार बहुत ज़्यादा कर भी नहीं पाएं तो वो तो नहीं चलेगा यह म पैनिक क्रियेट करने के लिए हो अब यह जून से अगर आप अठारा केस हो गया है और उसके बाद तीन-चार और हो गया है तो अब तक आपने intelligence agency में क्या किया यह अब जाना ज़रूरी है यह क्योंकि भई यह कोई ऐसा तो नहीं है endless चलेगा अब तक तो फख़ड में आन अधियान देके रोज एक ख़बर पहलाते रहें कि यहां पर सेबोटाज हो गया यहां पर यह हो गया यह इसका बहुत बुरा असर होगा यह आप एक दिन चला लेंगे एक दिन चला लेंगे पर यह आपने वह बेड़िये वाली कहानी सुनी होगी वह फिर रेलवे में भी ही होगा और उसका खम्यादा हम आप बुक तेंगे कल को तो ये इतना मुझे कहना है जी राइसाब मैं बस एक ही बहुत संख्शेप में क्योंकि आपने बहुत दिनों तक ये देखा आपने ठेके बहुत आवार्ड किये ये जो दो लाग साथ हजार करोड की बात हो रही है जो कैपेक्स है और जो रेलवे के रणिंग एक्स ये केवर्ड ठेका पट्टा इसी में सारे लोग लगे हुए है मतलब ठेका किसको दिया जाएगा कैसे निकाला जाएगा सारे लोग ठेके में ही सारा आई है कि रेलवे को इतना पैसा है अब मैं जाता हूँ स्टेशन पे ग्र लोगों का यही अब फोकस हो गया है कि ठेका दो और उस पर से कैसे कैसे क्या करो उसे क्या बताने की ज़रूद है आप ज्यादा समझते हैं राइसाब सर यह जो कंट्रेक्श्वल सिस्टम बनाया गया इसलिए बनाया गया कि जब ओकेजनली कहीं काम कराना हो तो किसी एजन्सी को काम दे करके और उसे अच्छे प्वालीटी पर काम करा लेना चाहिए पहले यह काम होता था तो एजन्सिया भी बड़ी पक्की रहती थी और तो यह ठेका से काम करानी के भी अलग विवस्था है लेकिन एक ऐसा काम जो पर्मानेंट है जिसमें टेक्निकल एक्सपर्टाइज के जरुरत है और जब तक आदमी काम को बार-बार नहीं करता चाहा मैंने साल बर 2-4 साल नहीं करता तब तक उसको उसके रेल्वे के टेक्निक पोस्ते हैं जो सभीधा पर चलाने से शुरक्षा को पूरी तरह खत्रा ही है जान जाए कि जो आदमी पर्मानेंट है वो गल्ती करता है तो उसको चार्शी ट्रेल्वे देती है पनिस करती है उसको तो डर है लेकिन जो आदमी सुबह से साम्त काया है साम्त को अपना दो पै पैसाल अपने किनारे हो वह तिमाग में जो एक हावाया का Mansion संद बहुत बड़ा परिवार है और वह इन वह अधाब करने कर एक सब्सक्तर और लोग तमाम ऐसे को चाइबेद्धी परिवारों ही कर लिए और इस ही हो अपनी दुनिया कर्ता वे इस पना माबब पता करके काम करते हैं तो इसके साथ सेफ्टी रिस्क अच्छा नहीं है पैसा आप जितना भी दे दें लेकिन उसका ठीक तरह से यूटिलाइजेशन होना चाहिए आज कल जो अफसार आ रहा हैं उनको भी बातां समझ में नहीं आती है सिविल इंजिनिंग का कंट्रेक्ट यू है म करती शक्ति में में सिविल इंजिनिंग का कर रहा है सिविल सीगनल का इस तरह से बनात यह कि हर आदमी अपने जोगार में अपने फैदें में तो आगर अपना जोगार अपना फैदा करना। अपैदा कहां से होगा एशन से होग midst data का से होगी railway पर दूसरा को चुरा ले गया और वो इनको नहीं मिली तो अगर तो यह सब चीज नहीं होनी चाहिए आदमी से काम कराइए क्वालिटी वर्क कराइए उसको मान समान उसको जो भी अथोचित है उसको पर करार रखे तो रेलेवे में इस फैसा देने से ही काम नहीं होगा करने वाले को पते नहीं समझ में आता है कि हम काम करें गोरख पूरेलिवे स्टेशन का पीच वाला फूटोबर ब्रीज आच्छे महिने से बंद है जो बुड़े हैं बच्चे हैं बीमार हैं औरते हैं उनको एक किलो मीटर या तो पूरब जिसा में आ करके चलना पड़ता है और नहीं बनाना है तो हम फोल गोदो लोग आई जाएं जैब बनाना और भी श्यियां का यहाल हैं तो सवाल है कि आप जो काम करने जा रहे हैं उसमें लोगों पुराने रिटाइड लोग हैं उनसे भी आप जो अन्भवी हैं उनसे बुला करके अपना बात्चित करके कोई काम करना चाहिए शिर्फ पैसा दे देने से तो ही काम नहीं होगा पैसे के साथ प्लानिंग जरूरत और उसे से रेलेवे के यूजर्स को प्यालाब होगा यह सब चीज देखना चाहिए वैसे हम अब बात एक कहेंगे कि मरी जी को हमारा पुना पुना बहुत बहुत प्रणाम उन्होंने बहुत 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 काम किया देश के लिए जो बंद बोपाल गैस ट्रेजड़ी में रेलवे मास्टर और पूरे रेलवे स्टाफ ने किस तरद से अपनी जान पे खेल के पत्लत में खजारों लोगों की जाने बचाई थी वो एक रेलवे मैन करके ओट्टी टी प्लाटफॉर्म पर चार सिरीज आई ए बहुत लिए अच्छी तो आर्पी एफ जी आर्पी एफ और लोकल पुलिस के रोल को भी डिफाइन करने का समय है या जैसे चलना है वैसी सब्सक्राइब ना होगा यह जो आपने कहा मैं उससे समय को एक बार इसको डिफाइन करना बढ़ेगा कि हमारी तो कहीं नहीं है लाइक तो है या ला एक आफ मीशियुल अंडर्स्टेइड निंग है ये सारी चीजे मैं तो उस नजरीय से देखता हूँ अपराधिक नजरीय से इसको देखना चाहूंगा और कैसे हो रहा कैसे लेकिन इसमें 100% मैं यह अपने तजर्वे और दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां पर लाइक आप इंट्रीजिशन सब्सक्राइब तो अगर यह जिस चीज को अगर कर दिया जाए तो लाइक किसी भी घटना को यह तो प्रिवेंशन इस बेटर दन क्योर और रोज उसके ट्रेक के पेट्रोलिंग करता है तो सीनियर डियन कोड्याइशन जो होता है वो अपने सीनियर डियाससी से जाकरके बात करें हमारे आवां कर तो नहीं आई है कुछ ऐसी सारी चीजें हैं की नहीं है तो उसको भी चाहिए तो यहां एक एगो की थोड़ी से लड़ाई हो जाती कि हरे यार मैं तो सिंगर डियम कॉडिनेशन हो वो आर्पियो वाला पुलिस वाला क्या जाएं तो यहां पे भी एक थोड़ी सी गैप आफ क्या करते हैं अंडर्स्टेंडिंग होती है यह सारी चीज़े सारे सिस्टर डिपार्टमेंट हमें काम करें तो हम इसके वो काफी हम तक इसके उपर काबू करते हैं यह मैं रखने हैं आप सबसे वरिष्ट हैं और आप सबसे सेनियर हैं एक चीज़ आप से पूछ ले एक समय रेल्वे का अलग से बजट आता था और हम लोग दूसरे दिन इंजार करते थे वही कौन सी नहीं ट्रेंज चले किया वो भी कही ना कहीं रेल्वे की को थोड़ी स्वायत्ता चाहिए कि अगर रेल्वे तो अपने में एक शहर है एक अगर देश कहना ठीक है एक शहर है जी मैं इसमें सिद्धु साब जरा आपका एक राय चाहूंगा यह रेल बजट का को कॉप्रमाइज हो किया गया भले अचीवमेंट बताई गई बड़े पटाके छोड़े गया कि इंग्रेजों के जमाने की रिवायत को हमने खतम कर दिया है वो बहुत ही किया है इसने भी किया है रेल्वे का अपना बजट होता था उस पर दो दिन बागा था बैस होती दी मंदरी के बजट स्पीश के उपर स सब्सक्राइब का बजट जो है वो पास हो जाता है उसको कोई समझ भें नहीं सकता है कि इतना बड़ा द्योग है अभी मेरे से पूर्व मैं सामान करता हूं सारे जो हैं रेल्वे के अंदर जिंद्गी दिये इनोंने बहुत ही उच्छ पदों पर रहे हैं बहुत ही आप्र सब्सक्राइब कर दिया उसको इनोंने पारशनाथ को बेच दिया सब्सक्राइब कर दिया है इसमें हमारे रेल्वे ऑफिसर जो अब यंग एज में आगर मेकैनिकल अविजर आता है लेक्टिकल अविजर आता है सिगनल ऑफिसर आता है वो चालीस साल रेल्वे में नौपरी करने के बाद जो जो चीज़ें को एक्स्पीरेंस है वो बताते हैं पर उनको आगे बाहर का आत्मी उपर से पराशूर से आकर बताने लगे कि भी मैं एक्सपर्ट हूं तो रेल्वे चलानी के लिए आगे आन सब्सक्राइब को चलाने के लिए दुबारा से इनको इसके ओपर मंथन करना पड़ेगा और मेरे इसाब से लोएस्ट एलवन पर कांटक्ट देकर काम कराने से क्वाल्टी आफ वर्ट नहीं आएगा प्रोडेक्शन पूरा नहीं होगा लिहाजा उसका जो एक्षुल में ज दूसरे देशों में भी देखने को नहीं मिलेगा जहां पर डाइक रोड पब्लिक 24 गेंटे बैठी रहती है बारती है रेल्वे के अंदर मनी जी ने तो बंदे बारत बंदे बारत तो दूसरों को दे दिया चलाने के लिए वो जी को अमरीकन कंपणी को एक जार लोकोमोट बंद कर दो उसको माँ पार आप इससे ज्यादा आप लोकोमोटिव नहीं बना सकते हैं तो अगर आप मेड़न इंडिया को खतम करके मेक इंडिया करेंगे और उसके लिए तो भुक्तान करना ही पड़ेगा देश को पुक्तान करना पड़ेगा और पब्लिक मर रही है उसक कुछ भी हो रहा है जी सिदू साब मैं खतम कर देता लेकिन आपने एक ऐसी दुखती रख छेड़ दिये सुधानचु मणी जी की तो वह बस इनको दो मिनट में बात कर दो कि उनकी दुखती रख है इनका एक बहुत मतलब जब व्यक्तिकत बातचीत होती रहती है तो इसमें कि इंडियन कोच फैक्ट्री जो मज़ास चिन्ही वाली है उससे बहुत सा ओडर लेके किसी दूसरे पुब्लिक सेक्ट्र को दिया जा रहा भी है मैं लेकर जिनको जिनका ये काम नहीं है मैं बहुत संक्षे में सुधानचु कहूंगा कि क्या हो रहा है जारा मैं समझ कि क्या हुआ है ये भारत में कोच बनाने की तीन फैक्ट्री में है बारती रेलवे की RCF, MCF, ICF सबसे पुरानी है आप तर कह सकते हैं कि फाउंटेन हेड है इसके रावा मेट्रो कोच बनाने की दो तीन फैक्ट्री है एक PML है दो प्राइवेट सेक्टर में है वो बाहर से लेके उसको बनाती है अब एक फिलिंग है कि ये जो BML की शायद quality of manufacture ICF से थोड़ी better है हो सकती है मैं उस debate में नहीं जाओंगा लेकिन जो fountain head है जो well spring है जो expertise है वो सारी integral coach factory में recite करती है और उसी expertise staff की engineers की use करके वंदे भारत बनाई गई थी किसी एक आदमी का कोई कमाल नहीं था इसमें और वो एक pride और passion के साथ काम हुआ था वो railway के जो कर्मचारी थे वहाँ पे उनके pride और passion का था आज आपने वंदे भारत तो जहां launch होती है तो बड़े fanfare के साथ प्रदान मंतरी खुद launch करते हैं चली अच्छी बात है लेकिन अब जब अगली एक sleeper version बनाने की बात आई और एक 250 किलो मिटर की वो जो शायद एमदाबाद मुंबई में चलाएंगे तो ये बड़ा natural है कि ये काम ICF को दिया जाए लेकिन किनी कारणों से ये काम BML को दिया जा रहा है भारती रेलवे ने ये काम अपनी factory से उठाके BML को देने का फैसला किया है जो मेरी समझ के बाहर है और कोई भी अपना इस तरह की नहीं जाओंगा लेकिन आप अपनी expertise उठाके आपने एक बाहरी factory को दे दिया रेलवे के लिए तो बाहरी हुई ये एक मेरी समझ से बाहर है और डुकती रख तो है जी आप समका पाचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और उमीद ये है कि ओँ चुक चुक रेल जो है वो शायद फिर से छुक चुक होके अपनी पट्री पे दोड़े हमें इस तरह की ना मैं वेक्तिकत रूप से मैं बता दू, मुझे नहीं लगता है कि बुलेट ट्रेन का, इस देश को बुलेट ट्रेन की जरूरत है, उस देश को चुक चुक रेल की जरूरत है, आप सब का बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, सिद्धु साफ, मनी जी, जी साफ औ ठाली साफ, तक्सक्ष बढुता है तक मैं आपो जोगता है, बाद बादा, आप बालंगे